चलते हैं भोपाल, जहाँ पे मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan शामिल हुए हैं सम्मेलन में।
कि बहू रानी के खाते में हर महीना एक हजार रुपया आ रहे हैं, तो सासू जी कहेगी अरे बहू की रोटी में भी घी चुपड़ो रे। और जब सासू जी का हजार रुपया आएगा तो बहू कहेगी माता जी के पांव दबा दूं सोने के पहले। तो आप बताओ सास बहू का प्रेम बढ़ेगा कि नहीं? अरे जोर से बताओ बढ़ेगा कि नहीं? सास बहू का प्रेम भी बढ़ जाएगा सचमुच में। और देखो भाई तो पैसे का दुरुपयोग सबकी बात नहीं कर रहा, लेकिन अगर भाई के हाथ में पैसा है तो हो सकता है कोई कोई उसका गलत उपयोग भी कर ले, लेकिन बहन कभी भी गलत उपयोग नहीं करेगी। देखो परिवार कैसे सुधरेगा? क्या बहन बच्चों के लिए दूध लाएगी, सब्जी लाएगी, दाल लाएगी, जरूरत पड़ी तो थोड़ी बहुत दवाई लाएगी, सबसे पहले बच्चों का ध्यान रखेगी, तो पोषण का स्तर सुधरेगा और थोड़े बहुत पैसा बचा के भी रखेगी मुसीबत के टाइम के लिए। और अभी तो ब-, पतिदेव से पैसा मांगती थी, लाओ माए के जाना जरा पांच सौ रुपया तो दे दो, तो पतिदेव डांट देते थे नहीं है, जब देखो तब लगी रहे पैसा मांगने, नहीं है मेरे पास, तो मोह महसूस के रह जाती थी। अब कभी पतिदेव को जरूरत पड़ी और कहीं से पैसे का इंतजाम नहीं हुआ और पतिदेव का मोह उतर गया, चेहरा उतर गया, तो कहेगी गुड्डू के पापा चिंता मत करो, जे धरे ले जाओ, तो पति का सहारा भी बन जाएगी। बताओ बन जाएगी कि नहीं बन जाएगी? तो ये योजना बहन की इज्जत और सम्मान घर में बढ़ाएगी और मेरी बहनें जरा इज्जत से जिएंगी, आत्मसम्मान से भरी रहेगी कि मेरे हाथ में भी कुछ है, मेरे हाथ में भी कुछ है। मेरी बहनों, इस योजना को आपको लागू करवाना है। और इसके साथ एक काम और किया है, एक अप्रैल से शराब की दुकानों में जितने अहाते थे दारू के सारे अहाते बंद कर दिए जाएंगे। बोलो बंद कर देना चाहिए ना। अब ये दारू बड़ी खराब चीज है, ये इंसान को इंसान ही नहीं रहने देती।
अहाते में पी और हिलते डुलते गिरते पड़ते सड़क पे निकल के आए, कभी गिर गए और कई वैसे ही गाड़ी चलाने लगते हैं। तो गाड़ी चल चलाने लगते नशे में तो खुद ही यमदूत बन जाते हैं। कई बार खुद भी चले जाते हैं, दूसरे को भी ले जाते हैं और कई बार गड़बड़ भी करते हैं, छेड़ा छाड़ी, बहन बेटियों को परेशान करना। और इसलिए कोई भी दारू की दुकान हो, दारू का वो तो अहाते बंद ही हो जाएंगे, सड़क हो, कहीं बैठ के दारू नहीं पी पाएगा। पीना है तो बोतल लेके घर जाओ।